एक जमाना ऐसा था जहां पे qualcomm snapdragon को नंबर वन किंग माना जाता था स्मार्टफोन प्रोसेसर का, लेकिन अभी देखा जाए तो एक कहानी पूरी 180 डिग्री फ्लिप हो चुकी है। यानी कि 2018 से पहले यहां पे qualcomm राजा हुआ करता था, mediatek के प्रोसेसर बहुत ही बेकार हुआ करते थे, हीटिंग हुआ करती थी और कोई भी उन्हें रिकमेंड नहीं करता था। लेकिन 2018 के बाद से लगातार mediatek ने अच्छे प्रोसेसर निकाले और उसका रिजल्ट यहां पर आज ये कि mediatek आज इंडियन मार्केट की बात करूं तो 47% फोन्स में पाया जाता है as compare to Qualcomm Snapdragon, तो वो 25% फोन्स तक ही अवेलेबल है। और यहां तक की बात करें जो यूनी एसओसी है वो भी यहां पे 15% तक का जो मार्केट शेयर होता है वो लेके बैठा है। इवन ग्लोबली भी बात करें तो mediatek काफी ज्यादा पॉपुलर है, लेकिन बात यहां पे सिर्फ मार्केट शेयर की नहीं होती, बात यहां पर होती कि वो काम कैसे कर रहे हैं। क्योंकि एक जमाने में जहां आपको खराब प्रोसेसर mediatek के होते थे, qualcomm snapdragon के अच्छे प्रोसेसर्स देखने को मिलते थे, अभी कहानी ऐसे कि दोनों कंपनियां अलग तरीके से काम कर रही है, लेकिन फिर भी दोनों कंपनीज के बीच में काफी ज्यादा गैप हो रखा है और कुछ ऐसे डिसीजन mediatek ने लिए जिनसे उनने एक मोनोपोली क्रिएट कर ली qualcomm snapdragon के ऊपर। लेकिन मैं आपको एक बात बता सकता हूं, 2023 बहुत ही एक्साइटिंग ईयर हो सकता है स्मार्टफोन प्रोसेसर्स के लिए, क्योंकि यहां पे काफी सारी नई नई चीजें हो रही है। चलिए एक एक करके इन सबके बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले एक बात करना चाहूंगा जिसके अंदर ये पता लगे कि qualcomm ऐसा क्या गलत कर रही है। देखो qualcomm ने देखा जाए तो आज के समय में 5G processor को जो कंपनीज होती है उनके ऊपर पुश ज्यादा करती है और उनको कहते हैं कि वो उनका 5G chip ज्यादा से ज्यादा ले और उसको अपने फोन्स के अंदर इंप्लीमेंट करे। बात बिल्कुल सही है, लेकिन प्रॉब्लम ये रहती है कि 5G को इंप्लीमेंट करने के लिए वो एक्स्ट्रा पैसा चार्ज करती है। आप खुद देख सकते हैं जितने भी qualcomm snapdragon वाले फोन होंगे उनके अंदर 5G bands थोड़े से कम देखने को मिलेंगे, लेकिन उसी सिमिलर प्राइस में अगर मैं mediatek प्रोसेसर का एक फोन लेकर आ जाऊं तो उसके अंदर नंबर ऑफ 5G band ज्यादा होंगे। ये बात अंडर 20,000 रुपीस के फोन्स के अंदर हमने काफी ज्यादा देखी है, जब बजट फोन के अंदर अभी भी एक या दो ही 5G band देखने को मिल रहे हैं। वहीं बात करें अभी भी देखा तो मल्टीपल 5G band का जो सपोर्ट है वो आपको देखने को मिल रहा है mediatek प्रोसेसर के साथ। खैर ये एक अच्छी बात है, लेकिन qualcomm ने एक और गलती पता है यहां पर क्या करी है, पिछले कुछ सालों से बजट प्रोसेसर से अपना जो नाता है वो कंप्लीटली तोड़ लिया। कहने का मतलब है कि qualcomm जो वो महंगे और प्रीमियम में यहाँ पे फोकस कर रही है, और खास तौर पे बात यह कि qualcomm के जो प्रोसेसर है उनकी कीमतें भी ज्यादा है, प्लस बदले में उतनी अच्छी वैल्यू नहीं दे पा रहे। जिसकी बात करें snapdragon 695 एक अच्छा प्रोसेसर है लेकिन महंगा है और बेसिक कैपेबिलिटीज को लैक करता है, जैसे 4K video recording वगैरह, इस टाइप के बेसिक फीचर्स वो कम कर रहे हैं अपने सस्ते प्रोसेसर से और सारी की सारी चीजें महंगे के अंदर दे रहे हैं। और ये बात बताने की तो जरूरत है ही नहीं कि कैसे अपना 8 सीरीज के जो नए प्रोसेसर आते हैं उनके दाम यहाँ इंक्रीज कर देते हैं, जिसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि अगर आपको qualcomm snapdragon के अच्छे प्रोसेसर वाला फोन लेना है तो उसके लिए आपको ज्यादा पैसा यहाँ पे खर्चा करना पड़ेगा। ये चीज qualcomm snapdragon के साथ ट्रू है। वहीं mediatek के साथ सबसे बड़ा बेनिफिट ये कि उसने अपनी लाइनअप ही ऐसी बना रखी है कि पूरी लाइनअप में लगभग सभी अच्छे प्रोसेसर है, कोई भी खराब प्रोसेसर देखने को नहीं मिलता।
प्लस उन्होंने बजट से लेके प्रीमियम फ्लैगशिप तक को पूरे अच्छे तरीके से कवर कर रखा है। बजट में बात करें तो लेटेस्ट में जी थर्टी सेवन है, अभी भी मार्केट में फोर जी फोन्स की डिमांड है तो इसलिए उन्होंने हीलियो जी नाइनटी नाइन निकाल दिया दस बारह हजार रुपए के सेगमेंट के लिए। वहीं बात करें फाइव जी की तो फाइव जी में dimensity सेवन हंड्रेड को बजट में लेके आ गए थे, फिर एट टेन आता है, नाइन हंड्रेड आता है, नाइन ट्वेंटी आता है, dimensity ट्वेल्व हंड्रेड आता है, dimensity थर्टीन हंड्रेड भी देखने को मिलता है। और mediatek ने अपनी पूरी एक लाइनअप बना दी कि किसी भी कंपनी को अगर अपना एक फोन यहां पर बनाना है, सस्ते में बनाना है तो उसके लिए प्रोसेसर है, मिड रेंज में बनाना है उसके लिए प्रोसेसर है, अगर फ्लैगशिप बनाना है तो dimensity 9200 तो यहां पर है ही। बाय the way video अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो उसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं परफॉर्मेंस की बात कर रहा था तो बात यहाँ पर यह कि आज के समय में हेड टू हेड यहाँ पे qualcomm snapdragon को mediatek के प्रोसेसर यहाँ पे टक्कर देते हैं। और इसके साथ ही बात की जाए तो उनके प्रोसेसर की कीमतें भी यहाँ पे कम रहती है। और एक mediatek के प्रोसेसर के साथ ये कि अब उनके प्रोसेसर में उतनी ज्यादा हीटिंग और इश्यूज भी देखने को नहीं मिलते और स्टेबल परफॉर्मेंस भी देते हैं। ये चीज qualcomm snapdragon के साथ कुछ प्रोसेसर के लिए सही थी, लेकिन जब से qualcomm snapdragon ने अपना ट्रिपल एट निकाला था और उसके बाद से एट जेन वन तक की बात करें वहां तक देखा तो उसके सभी फ्लैगशिप प्रोसेसर में कोई ना कोई इशू थे, हीटिंग की प्रॉब्लम थी, अलग अलग दिक्कतें थी। और एट प्लस जेन वन में जाके चीजें यहां पर सॉल्व हुई और अब एट जेन टू में इसको थोड़ा और इंप्रूव किया गया। लेकिन इसके चलते mediatek वालों ने लाइन से अच्छे प्रोसेसर निकाल के काफी अच्छा जो ट्रस्ट होता है ना स्मार्टफोन मेकर्स का वो यहाँ पे ले लिया। इसी के साथ ही बात करें जहां पहले गेमिंग में लैग करते थे अब वो गेमिंग में भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इसी के साथ ही यहाँ पर बात की जाए तो जहां कैमरा के अंदर परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं थी, अब mediatek के अंदर इन्होंने यहाँ पे एआई और आईएसपीज पे भी काम किया है, साथ ही साथ प्रोसेसर को थोड़ा बेटर बनाए जिससे वो यहाँ पे अच्छा कंपटीशन क्रिएट कर पा रहे qualcomm snapdragon को। लेकिन फिर भी मैं बोलना चाहूंगा अभी भी इमेज सिग्नल प्रोसेसर कहीं ना कहीं qualcomm के फ्लैगशिप वालों का थोड़ा बेटर होता है, एआई वाले टास्क वो सारी चीजें qualcomm यहाँ पे बेटर कर लेता है। लेकिन इसके साथ एक ऐसी चीज mediatek ने करी है ना जहां पे qualcomm snapdragon अभी भी मात खा रहा है, वो पता है क्या, वो है यहाँ पे कंपनियों के साथ क्लोजली काम करना। आप लोगों को बात पता नहीं होगी लेकिन mediatek के साथ काफी सारी कंपनियां जो है वो अंदर ही अंदर काफी ज्यादा कंफर्टेबल होती है क्योंकि mediatek रिसोर्सेज वगैरह प्रोवाइड करता है। प्लस जो चिप यहाँ पे कंपनी अपने फोन के अंदर इंप्लीमेंट कर रही है ना उसको भी कस्टमाइज करने का ऑप्शन देता है, यानी कि मोबाइल फोन कंपनीज अपनी जरूरत के हिसाब से थोड़ी बहुत ट्यूनिंग कर सकती है क्लॉक स्पीड वगैरह की, जिससे अपना एक बेटर वर्जन क्रिएट कर सकती है। वन प्लस नॉर्ड टू के साथ ये चीज शुरू हुई थी। ऐसी ही बात की जाए तो ओप्पो हो गई, वीवो हो गई, रियलमी हो गई, ये कहीं ना कहीं काम करते बिहाइंड द सीन mediatek के साथ ताकि कस्टमाइज करके प्रोसेसर को अपने फोन के अंदर बिल्ड किया जा सके। ये कुछ ऐसे तरीके रहते हैं जहां पे qualcomm ये सारी चीजें प्रोवाइड नहीं करता। qualcomm एक बेस प्रोसेसर लेता है और वही कंपनियों को ले जाके बेचता है। और यहां तक कि qualcomm के साथ एक दिक्कत यह भी है कि qualcomm अपने हर फीचर को इनेबल करने के लिए एक्स्ट्रा पैसा चार्ज करता है। किसी को ये फीचर चाहिए तो उसके लिए और पैसा निकालना पड़ेगा, और इन सब के चक्कर में फोन की कीमतें काफी ज्यादा हो जाती है। और इसीलिए देखा तो mediatek सस्ते में यहां पर अपने कुछ अच्छी चीजें यहां पे कर लेता है। इसी के साथ ही बात की जाए तो Android Updates एक ऐसी चीज थी जहां पे पहले mediatek वाले फोन्स के अंदर लेट आते थे, लेकिन अब धीरे धीरे ये लोग कैचअप कर रहे हैं और mediatek के प्रोसेसर वाले फोन में भी एंड्रॉइड अपडेट आ रहे हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम mediatek के प्रोसेसर के साथ अभी भी ये है कि एंड्रॉइड अपडेट qualcomm snapdragon जितनी जल्दी नहीं आ पा रहे। इसका एक और रीजन यहां पर है कि कर्नल सोर्सेज mediatek के प्रोसेसर के उतनी जल्दी अवेलेबल नहीं होते जितने qualcomm करता है। कहने का मतलब है कि यहाँ पे qualcomm snapdragon के अंदर आपको बेटर सपोर्ट देखने को मिलता है कस्टम रोम्स का, साथ ही साथ गूगल कैमरा का। ये कुछ चीजें अभी भी हथियार बन के बैठे हुई है qualcomm snapdragon के पास से, लेकिन mediatek के प्रोसेसर में अभी भी ये चीज आपको देखने को नहीं मिलती है। तो देखा तो ये कुछ चीजें, लेकिन मेन बात ये कि mediatek के प्रोसेसर सस्ते में अवेलेबल रहते, प्लस अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करते सिमिलर प्राइस पॉइंट पर, जहां पे qualcomm snapdragon आपको महंगा पड़ता है। साथ ही साथ 5G के लिए आज के समय में काफी सारी कंपनीज mediatek के ऊपर रिलाइज कर रही है, क्योंकि बजट के अंदर mediatek में 5G को अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। और बात यह कि पिछले कुछ सालों से हमने mediatek का एक भी यहाँ पे खराब प्रोसेसर नहीं देखा, और ये रीजंस हैं जिससे mediatek ने अपने पूरा जो मार्केट शेयर है वो ले रखा है। इसके अलावा बहुत सारी चीजें जिसके अंदर mediatek देखा जाए तो बहुत सारे डिवाइसेस में होता है, टीवीज के अंदर होता है, स्मार्ट डिवाइसेस के अंदर होता है, यहां तक की बात की जाए तो वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स के अंदर वो अपनी जगह यहाँ पे बना रहा है। तो ऐसे बहुत जगह लोग उन्होंने अपना कब्जा कर लिया। लेकिन फिर भी देखा है तो आज के समय में मार्केट में qualcomm snapdragon की ब्रांड वैल्यू थोड़ी सी ज्यादा है, भले वो कैसे प्रोसेसर निकाले, लेकिन कई सारे लोग qualcomm snapdragon को थोड़ा सा यहाँ पे ज्यादा प्रेफर करते हैं, जबकि प्राइस टू परफॉर्मेंस वाली जब हम बात करते हैं यहाँ पे mediatek काफी आगे निकलता है। लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि लोगों का परसेप्शन यहाँ पे बदल रहा है और लोग mediatek processor वाले फोन्स को चूज कर रहे हैं। इवन काफी सारी स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनीज भी यहाँ पे mediatek के ऊपर ज्यादा जा रही है as compare to qualcomm Snapdragon के ऊपर यहाँ पर जाना। तो हाँ, ये कुछ ऐसी चीजें जिससे mediatek ने एक तरह से qualcomm snapdragon को हरा दिया है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे मामले जहां पे mediatek को अभी भी काम करना बाकी है। इसके साथ ही snapdragon के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि उसे अपने प्राइसेस यहाँ पे कंट्रोल करने पड़ेंगे और बजट के अंदर भी कुछ अच्छे प्रोसेसर निकालने पड़ेंगे, या फिर जो महंगी कीमतों में उन्होंने अपने प्रोसेसर निकाल रखे उनकी कीमतें कम करें। क्योंकि देखा तो टेन थाउजेंड से लेकर थर्टी थाउजेंड की रेंज में qualcomm snapdragon के अच्छे प्रोसेसर अब बचे ही नहीं है, सबके सब बहुत ही ज्यादा महंगे कैटेगरी के अंदर है। ये कुछ चीजें यहां पर देखने वाली बात होगी और देखना है कि 2023 में यह कहानी ऐसे ही चलती है या फिर इसके अंदर कोई नई चीज आके कहानी को पूरी तरीके से बदल देती है। तो दोस्तों ये होती है यहाँ पे बात, आप लोगों की चॉइस क्या है, mediatek या qualcomm snapdragon? ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.